Hello guys, my name is Sagar Gola और मैं आपका डोमेन एंड होस्टिंग एक्सपर्ट।
अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें।
तो आज हम एक और वीडियो लेकर आए हैं फ्री होस्टिंग और डोमेन के ऊपर कि कैसे हम होस्टिंगर से फ्री होस्टिंग ले सकते हैं एंड वहाँ से हम अपना डोमेन भी ले सकते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को पता ही है, एक होस्टिंगर काफ़ी फेमस वेबसाइट है जहाँ पर आपको बहुत ही कम रेट पे, जैसे यहाँ पर 59 पर मंथ लिखा हुआ है, तो यहाँ से आप परचेज कर सकते हो। बट काफ़ी लोगों का जवाब आया, क्वेश्चंस आए, कमेंट्स आए कि सर होस्टिंगर में भी हमने सुना हुआ है कि हमें फ्री होस्टिंग मिलती है। तो मैंने भी सोचा यार अच्छा मिलती है, कहाँ से मिलती है, एक बार हम चेक करते हैं इसको। तो काफ़ी टाइम से मैं इसको चेक कर रहा था। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको कहीं पर भी फ्री दिखाई नहीं देगा। यहाँ पर 59 से स्टार्ट हो रहा है, फिर 119 से स्टार्ट हो रहा है, फिर 219 से स्टार्ट हो रहा है। और कैसे यहाँ से परचेज करेंगे उसके लिए मेरे लिए अलग भी वीडियो बना रखी है, ठीक है। फिर मैं क्या करा, मैं आया स्क्रॉल डाउन करा सबसे लास्ट में। सबसे लास्ट में आप देखिए यहाँ पर आ रहा है फ्री वेब होस्टिंग, ये आप देख रहे हो। तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। तो जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपके पास एक साइन अप के लिए आएगा। तो जैसे होस्टिंगर का जो टाइप है वो फ्री वेब होस्टिंग से आ, एक कंपनी है ट्रिपल जीरो वेब होस्ट, उससे टाइप है। तो यहाँ पर क्या करोगे आप, अपनी ईमेल आईडी की आप पासवर्ड रखोगे, ठीक है, और आपके वेबसाइट का नाम क्या होगा। तो जैसे कि आप अपनी वेबसाइट का नाम फॉर एन एग्जांपल मान लो, मैं मान लेता हूँ डिजिटल सागर, ठीक है, क्रॉस, ठीक है, एंड गेट फ्री होस्टिंग। तो यहाँ पर साइट का नाम वही रखेगा जो आपको चाहिए, ठीक है। देन फ्री होस्टिंग पे क्लिक करना है। अब ये आपको रीडायरेक्ट करके कहाँ पर, जीरो जीरो वेब होस्ट के पैनल के अंदर। सो, अब आपको ये क्लाइंट एरिया में लेके जाएगा, जिसके थ्रू आप अपनी जो वेबसाइट है वो क्रिएट कर सकते हैं। ये वेरीफाई करने के लिए कह रहा है मेल, ये देखिए वेरीफाई के लिए मेल भी आ गया। देन इस पर क्लिक करेंगे, click to verify mail. So ये होस्टिंगर की ही वेबसाइट है, पर ये दूसरी होस्टिंगर की वेबसाइट है जहाँ पर उसने फ्री और होता है बहुत सारी कंपनी एक दो तीन चार चार वेबसाइट बनाती है अलग अलग नाम से, जैसे कि यहाँ से कस्टमर ना आए तो वहाँ से आ जाए, वहाँ से ना आए तो यहाँ से आ जाए। तो यहाँ पर देखिए ना पावर्ड बाय होस्टिंगर लिखा हुआ है, एंड then get start.
अभी आपसे पूछ रहा है कि आपको किस टाइप की वेबसाइट बनानी है, आपको web development, build online store, web design, blog या अदर। आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो, आप वेब डिज़ाइन भी कर सकते हो। बात एक ही, क्योंकि वर्डप्रेस इंस्टॉल करना है हमें या फिर आपको कोडिंग भी बनानी है तो इससे कोई लेना देना नहीं है, बस ये आपसे सर पूछ रहा है, बस सिलेक्ट कर लेता है। फिर यहाँ से भी आप कोई भी चीज़ सेलेक्ट कर सकते हो, मैं अदर सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड then इसको हमें स्किप करना है तो यहाँ से मैंने स्किप करा। अभी आपसे फिर से अगेन आपसे पूछा है आपकी वेबसाइट का नाम, तो जैसे मैंने यहाँ पर लिखा था अभी डिजिटल सागर, विदाउट स्पेस देना है आपको, ठीक है। और यहाँ पर आपको एक पासवर्ड डालना है अगेन, ठीक है, and then submit. Then other website is the same name already exist. अब ये कह रहा है कि पहले से ही कोई वेबसाइट बनी हुई है डिजिटल सागर के नाम पे, सो मैं क्या करूँगा, मैं अभी दूसरा डाल देता हूँ, डिजिटल Sagar Gola डाल देता हूँ पूरा पूरा अपना नाम, देन सबमिट। तो क्योंकि अगर किसी ने पहले से उस नाम से बना रखी होगी तो आपकी वो वेबसाइट नहीं बनेगी, तो आपको एक यूनिक नाम सोचना होता है। अब ये आपसे पूछा है कि आप भाई अगर आप अपनी वेबसाइट कोई है वो अपलोड करना चाहते हो या फिर आप बिल्डर से आपको स्टैटिक वेबसाइट बनानी है तो आप यहाँ से कर सकते हो, या फिर आपको वर्डप्रेस इंस्टॉल करना है तो भाई हमें तो वर्डप्रेस इंस्टॉल करना है। देन अगेन ये आपसे पूछ रहा है यूज़र नेम एडमिन दे देते हैं, पासवर्ड भी पूछ रहा है, ठीक है, पासवर्ड मैंने यहाँ पर डाल दिया और एडमिन में अपना वही डाल देता हूँ मैं, you you can only use number Latin admin ही रहने दो, ठीक है, एंड देन इंस्टॉल. तो यहाँ पर अब हमारा वर्डप्रेस देखिए इंस्टॉल हो रहा है, इंस्टॉल हो रहा है, इंस्टॉल हो रहा है। अब काफ़ी लोगों को ये वेबसाइट के बारे में पहले पता होगा, हो सकता है उन्होंने पहले यहाँ पर साइन अप भी करा हो, उन्होंने सोचा हो होस्टिंगर से ले लेंगे। तो अगर आपका, अगर आपने वैसे ले रखा है तो आप ये मत बोलना, काफ़ी लोग क्या करते हैं, अरे ये तो हमें पता थी, ये तो देखो दोस्तों कीवर्ड वाइज मैंने लेके चला कि होस्टिंगर काफ़ी लोगों को ये जानना था कि होस्टिंगर से कैसे फ्री मिलती है। जिन्होंने ट्रिपल जीरो वेब होस्ट के बारे में नहीं सुना हो तो उनके लिए तो नया है, बट जिन्होंने सुना हो तो उस चीज़ को वो इग्नोर कर सकते हैं, क्योंकि होस्टिंगर का टाई अप इसके साथ है, होस्टिंगर के पैनल से ही हम आए हैं। तो होस्टिंगर अपने पैनल से मतलब इसने एक, एक अलग वेबसाइट बना रखी है जो कि फ्री फ्री के लिए आपको प्रोवाइड कर रहा है। तो आप चाहे कैसे भी बोल सकते हैं, जीरो होस्ट ने दिया या फिर आपको होस्टिंगर ने दिया, सेम बात है, सर्वर दोनों का सेम है, सेम जगह पे है, हर चीज़ सेम है। बस क्या है, होस्टिंगर लेके गया यहाँ पर, मतलब उसने आपको डाइवर्ट कर दिया यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर हर जगह होस्टिंगर ही लिखा आएगा।
और यहाँ पर ये हमारा पूरा वर्डप्रेस इंस्टॉल होते हुए, और यहाँ पर हमारा पूरा जो सॉफ्टवेयर है वो होने वाला है फाइनलाइज। और यहाँ से आप बहुत ही बेहतरीन वेबसाइट बना सकते हैं, जैसे मर्जी आपको करना है, ठीक है। गो टू कॉन्फ़िगरेशन पेज पे क्लिक करा, अब देखिए ये आपका आ गया। तो आपका डोमेन हुआ डिजिटल सागर गोला डॉट। अब यहाँ पर क्या है, बस एक प्रॉब्लम ये आती है कि ये आपको सब डोमेन दे देगा, ठीक है। बट देखो अगर आप स्टार्टअप कर रहे हो, अगर आप नहीं कर रहे हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आप यहाँ से भी स्टार्ट कर सकते हो। एंड जैसे ही हमने जो हमने अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डाला था तो हम यहाँ पर डालेंगे, तो हम देखेंगे कि हम अपने वर्डप्रेस के अंदर लॉगिन कर पाएंगे। और आपको पूरा वर्डप्रेस सीखना है तो आप मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर देना, बिकॉज मैंने आपको पूरा वर्डप्रेस के अंदर सिखा रहा हूँ, एक एक चीज़ छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी, आप जाके चेक भी कर सकते हो। काफ़ी मैंने मॉड्यूल डाल भी दिए हैं, कैसे लैंडिंग पेज बनाना है, कैसे प्लगइन का यूज़ होना है, कैसे थीम्स का यूज़ होना है, वो सब मैंने आपको पर्टिकुलरली बता रखा है उसके अंदर। एंड ये हमारा पैनल आ गया, ये हमारा लेआउट है। अगर आपको लगता है कि आपके पास अपना ही गो डैडी का डोमेन भी है, ठीक है, ये हमारे जैसे फ्रंट आ गया, तो जब आप बनाओगे तो उसको आप अच्छा बना सकते हो, आपको पूरा वर्डप्रेस मिल गया। सबसे अच्छी बात है कि वैल्यूएबल कंपनी है, होस्टिंग है, सर्वर इसका अच्छा है, बेशक आपको तीन जीबी की स्पेस दे रहा है, ठीक है, ज़्यादा नहीं है, तीन जीबी है, बट कहीं ना कहीं आप अच्छी एक वेबसाइट पाँच दस पंद्रह बीस पेज तक की वेबसाइट बना सकते हो। अगर आपको बिजनेस के लिए बनानी है, ब्लॉगिंग भी आप स्टार्ट कर सकते हो, आप इन फ्यूचर आप उसको बैकअप लेके रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और सेकंड आपका है कि कैसे आप कस्टम डोमेन, मतलब आपने ये सब डोमेन था, आपने ये वाला डोमेन खरीद के रखा हुआ है, मान लो गोडैडी से या बिग रॉक किसी से भी खरीदा हुआ है, तो आपको ये डोमेन कॉन्फ़िगर करना हो कि भाई कोई भी अगर जब ये डोमेन खोले तो मेरा ये इस, इस वाली होस्टिंग के साथ वो कनेक्ट हो जाए। तो उसके लिए बहुत सिंपल होता है, आप वेबसाइट सेटिंग के अंदर जाएंगे, वेबसाइट सेटिंग के अंदर जनरल पे जाएंगे और जनरल जाने के बाद यहाँ पर आ रहा है वेबसाइट नेम। तो अभी आपका जो वेबसाइट नेम है वो है ये, बट आपको क्या करना है, आपको अपना लिखना है, you can change the name of your website. तो क्लिक here, click here करने के बाद यहाँ पर वो आपको डोमेन डालना पड़ेगा, पार्क डोमेन पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। पार्क डोमेन का मतलब क्या है कि आप उसके अंदर अपने जो नेम सर्वर है वो चेंज करोगे। नेम सर्वर क्या होते हैं, जब भी आप कोई भी डोमेन या होस्टिंग आप खरीदते हो, जैसे ये होस्टिंग हमने यहाँ से ले रखी है, तो ये आपको दो नेम सर्वर प्रोवाइड करेगा जो कि आपको गोडैडी में डालना है। उसके लिए मैंने अलग से वीडियो बना रखी है, वो भी आप देख सकते हो। तो आपको सिंपल क्या करना है, पार्क डोमेन नेम पे क्लिक करना है, पॉइंट डोमेन पे क्लिक नहीं करना। देन नेक्स्ट, और यहाँ पर अपना डोमेन का नाम डालना है लाइक this. और देखो ये दो नेम सर्वर हैं आपके, ये दोनों नेम सर्वर आप वहाँ पर पुट कर दोगे सिंपल, गो डैडी के डीएनएस के अंदर जाके, मतलब गो डैडी बिग रॉक किसी का भी है, वहाँ पर आप कहीं से भी अगर आपने डोमेन ले रखा होगा ना तो वहाँ पर उनका आर्टिकल भी होता है, प्लस मैंने तो वीडियो डाली रखी है, आप वो भी चेक कर सकते हो। बिकॉज मैं इस, इसलिए इसमें दिखा नहीं रहा बिकॉज काफ़ी लोगों को पहले से आता है तो वो फिर स्किप कर देते हैं, पूरी वीडियो देखते नहीं है। तो अगर आपको वो चीज़ सीखनी है तो आप मात्र एक मिनट का काम है, कोई बड़ा काम नहीं है, काफ़ी लोगों को पता भी होता है, आप वहाँ से ही पूछ सकते हो। एंड देन यहाँ पर भी मैंने आपको बता दिया लास्ट टैग तक, एंड देन यहाँ पर आप कर दोगे पार्क डोमेन। ये दोनों नेम सर्वर नोट डाउन करके अपने पास रख लेने हैं आपको, ठीक है। और वो वहाँ पर आप डाल दोगे सिंपल। और यहाँ से आपका जो फिर फिर ये वाला डोमेन में जब आप कभी भी खोलोगे तो आपकी ये वाली वेबसाइट खुलेगी, मतलब आप वर्क फिर अपने डोमेन पे करोगे अगर आपको सब डोमेन नहीं चाहिए तो। अदरवाइज आपको ये करने की जरूरत नहीं है। अगर आप फ्री में काम करना चाहते हैं पूरा का पूरा, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, आप जैसे कर रहे हैं वैसे करिए। इन फ्यूचर अगर आपको लगता है तो आप उसको चेंज कर लेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट यहाँ पर मैंने आपको बताया कि how to get free domain and sub domain बोल सकते हैं, डोमेन बोल सकते हैं, है तो पूरा डोमेन ही, बट हाँ सब डोमेन बोलते हैं इसको हम, कि आपने यहाँ सब डोमेन लिया। प्लस फ्री है एकदम, ठीक है, सर्वर बढ़िया है, सही स्पीड है, ठीक है। और इसके अलावा मैंने और आपको अलग अलग free hosting के बारे में, Free Domain के बारे में बताते रहूँगा, तो उसके लिए भी आप अपडेट करें, क्योंकि मैं खोजता रहता हूँ, सर्च करता रहता हूँ। काफ़ी लोग बोलते हैं सर आपके थंबनेल में ये है वो है। देखो दोस्तों, कुछ चीज़ें होती है लाने के लिए भी पता नहीं पड़ती है, बिकॉज यूज़र वो सर्च कर रहा है। अब यहाँ पर मैं आपको सच बता रहा हूँ कि भाई ऐसा ऐसा होता है, काफ़ी लोग उसको नेगेटिव वे में ले जाते हैं, तो ये सब सोचने की जरूरत नहीं है, बिकॉज अगर हर चीज़ कोई फ्री मिल रही होती तो मैं आपके सामने जरूर लेकर आऊँगा। और हो सकता है इन फ्यूचर कोई वेबसाइट दे रही होगी, तो अगर आपने मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब किया होगा तो वो भी मैं आपके साथ लेकर आऊँगा। तो चलिए ज़्यादा दोस्तों टाइम वेस्ट नहीं करते, हम चलते हैं। मैं ढूंढता हूँ कोई और होस्टिंग जहाँ से हम फ्री में ले सकते हैं। एंड लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। Take care, bye bye.